हेलो दोस्तो बाइसल सिगनल सॉफ्टवेर में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं आज हम चेक करेगे आज का पॉफोमंस 17 फिबुरुरुरी 2020 का आज का ओवर वल पॉफोमंस केशा रहा है और सॉफ्टवेर ने केसे तरीके से काम किया वो हम आज देखेगे सॉफ्टवेर की कुछ कंडिशन रहती है अगर सही ट्रेड रहा तो हम काम करते है अगर गलट ट्रेड रहा तो हम काम नहीं करते है तो जैसे की यहां कंडिशन यह है यह गेल का चार्ट लगा है अपके समने यहां एक सेल सिगनल जनरेट हुआ है यह सेल सिगनल कंफर्म है उस इसा गलत है पर यहां software आपको साप साप बता देता है जब sale signal generate हुआ तो उसके back में एक downside arrow होना compulsory है अगर downside arrow नहीं है तो हम sale में काम नहीं करेगे यहां already था तो हमने काम किया और दूसरे confusion आपको यह होता है कि कहां पर आपको hold करना चाहिए और कहां पर आपको exit करना चाहिए तो आज market open हुआ तुरन software ने बोला कि अभी भी आप continue hold रख सकते है market और गिरेगा तो जैसे जैसे आगे जाएगा वैसे वैसे आपको software बोलता जाएगा और गिरेगा मैं एक example आपको SBA का दे देता हूँ जैसे कि यहाँ SBA ने पहले sale दिया तो हम पहले verification करेंगे downside arrow मिला है yes मिला है अब यहां आपको बोला और गिरेगा hold रखिये यहां आगे आपको बोला और गिरेगा hold रखिये जैसे जैसे market डाउन जा रहा है वैसे वैसे आपको बोल रहा है गिरेगा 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 और गिरेगा और गिरेगा देखिए अब ये पूरा जो रेली बनता है उपर से नीचे तक का ये पूरा का पूरा आप benefit इस software के मुताबिज आप ले पाएगे क्योंकि दूसरा कोई software आपको एसा continue hold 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 आपको दिखाता नहीं है दूसर अगर ये white color की line से market अगर नीचे है तो हम इसको double verified trade मानेगे और ये पक्का नीचे जाएगा तो ये दोनों sit से verified trade था बहुत अच्छा हुआ SBI बहुत गिरा कोई दूसरा चेक करेंगे buy का example, buy का example में है 17 February के अंदर आज उसने buy signal दिया और confirm है उसका reason ये है कि buy के पहले उसने ये उपर की side confirmation दिया और अभी cost to cost चल रहा है और ये पक्का उपर जाएगा क्योंकि एक confirm trade है कोई दूसरा चेक करते है इंडिया bull housing finance अब exit कहां पर करें कोई दूसरा software आपको exit का point नहीं मिलता है तो यहां sale दिया confirmation दिया यहां आपको बोल दिया गया कि आप exit कर लिजिए अब ये उपर जाने की सब्वावना नहीं है तो आप यहां से exit हो जाएए कोई दूसरा चेक करते है जैसे कि dabber तो dabber के अंदर भी sale signal था confirm था और उसमें आगे confirmation दिया यहां आपको बोला आ गया कि और गिरेगा hold रखिये यहां again आपको बोला गया और गिरेगा hold रखिये अभी continue market अभी धाए बज रहा है और अभी भी बोल रहा है continue hold रखिये market गिरे कोई confusion नहीं है आपको कहीं से भी exit मतलब कि गलत signal को avoid करता है एक और example चेक कर लेते हैं जैसे कि यह buy signal बना है buy signal हमारा confirm है यहां आपको बोला और उपर जाएगा hold रखिये again आपको दो बार बोला गया और उपर जाएगा hold रखिये but कोई दूसरे software में अगर आप होते तो आप आपको पता नहीं लगता कि यह sale है वो गलत है पर यहां आपको software ने बता दिया कि गलत trade है क्यों गलत है क्योंकि confirmation error नहीं है तो आप इस signal जो buy का बना है वो continue carry forward करकर आप continue रख सकते है इसकी position continue रख सकते है यह sale आया है गलत है यह नीचे नहीं जा पाएगा यहां से आपको बोल दिया गया कि अब आपको निकल जाना चाहिए तो यह यहां बोला hold करिए hold बोलिए hold करवाया और यहां से बोला exit करवाया है मतलब कि maximum जितना उपर जाएगा उनमें से maximum profit करवा कर आपको निकालेगा अब यहां sale आ गया तो फिर से बेट जाएगे sale के अंदर क्योंकि confirm ह अब देखेंगे जब तक यह निचे जाएगा पूरा लंबा रेली निचे तक जाएगा तब तक आपको बोलता रहेगा hold करिए hold करिए hold करिए तो इसलिए तरह हमारा software काम करता है अगर किसी को question है तो आप हमारा number destruction box के अंदर दिया गया है who's be query है what's up कर सकते है आप question कर सकते है no problem anytime तो और इस channel पर हम free में आपको buy and sell signal live करते रहते है और आपको कुछ profit करवाते रहते है इसलिए आप इस channel को like और subscribe करना मत बुलिएगा धन्यवाद दोस्तों